इस्टूडेंट यहां exercise 13.2 का question number 1 और 2 है question छोटे थे इसलिए इसलिए एक ही वीडियो में include कर दिया गया और इस chapter से पहले के exercise से पहले के exercises के वीडियो देखना हो तो जो यहां पर आई का icon बना हुआ है उसे click करके आप पिछले वीडियो की study कर सकते हैं या description box में सभी वीडियो की link देवे हैं आप वहां से click करके उन सभी वीडियो की study कर सकते हैं या अपने friends को share कर सकते हैं आए question को देखते हैं कि उचाई 14 cm वाले एक लंब बृती वेलन एक लंब बृती वेलन है वेलन का आकार इस तरह का होता है ठीक है न इस तरह का आकार बेलन का आकार होता है pipe हो गया slender हो गया pillar हो गया यह सब बेलना कार होते हैं तो यहाँ पर बेलन की उचाई बेलन की उचाई आपको given है जो कि हैसे आप निरूपित करते हो वोगा और यहां पर बेलन की त्रिज्या नहीं दिया माना बेलन की त्रिज्या आर होगा या ज़को हम आर से ही यहां पर कर दे माना बेलन की त्रिज्या बराबर आर सेंटिमेटर तो बेलन का वक्र प्रिष्ठ क्या होता है बेलन का वक्र प्रिष्ठ ठेक बक्र प्रिष्ठ बराबर होता है 2πrh 2πrh और 2πrh की value दीवी है 88 cm2 यहां पर 2 लिखें πrh की value 22 upon 7 r given नहीं है h is equal to 14 is equal to 88 देखे 7 बन जा 7, 7 तू जा r is equal to 88 upon 2 into 22 into 2 2 से divide कर दीजे 44 हो गया इससे divide कर दीजे 2 जा हो गया 2 से यहां पर 1 हो गया आप से पुछा गया आधार का ब्यास क्या होगा इसलिए ब्यास बराबर क्या हो जाएगा 2 into r 2 into r 2 r की value 1 यह 1 cm यहां पर जाएगा 2 cm जो आधार का ब्यास होगा वो कितना जाएगा 2 cm हो जाएगा आज यह nutrition को देखते है दात की एक चादर से 1 मिटर होंचा तो यहां पर आपने note किया पहले अपना information कि बेलना कार टंकी की होंचाई होंचाई ऐसे आपने रूपित करेंगे और यह जाएगा 1 मीटर ब्यास यहां पर ब्यास कितना है 140 cm बेलना कार टंकी का ब्यास बराबर कितना है 140 cm वह इसको आप मीटर में कनवर्ट कर दें 140 बटे यहां पर 100 100 से भाग कर दीजिए तो यहां जाएगा 1.4 मीटर यह ब्यास हो गया बेलना कार टंकी की त्रिज्या टंकी की त्रिज्या कितनी जाएगी 1.4 है तो 1.4 को आप 2 से डिवाइट कर दीजिए 0.7 मीटर जाएगा ठीक है न कभी कभी स्वेश्चन को ब्यास कभी इसको त्रिज्या ही बना बता के पूछेते हैं कि यहां पर त्रिज्या ही इतनी है तो कितना लगेगा तब आपको त्रिज्या निकालने जरुत नहीं पड़ेगी जो ब्यास की जाएगा पर त्रिज्या दिया होता है अब यहाँ पर इन्हों ने पूछा कि बेलनाकार टंकी बनाना है इसमें कितने वर्ग मीटर चादर के सतर पड़ेगी तो बेलनाकार टंकी में लगे चादर का छेतर फल कितना जाएगा इसका फाबला संपूर्ट पेस टू पाई यार एच प्लस आर टू पाई की वैल्यू 22 अपान सेवें आर आर इस इक्वल टू 0.7 एड एच एच वन प्लस वन प्वाइंट स्वारी प्लस यहां पर हो गया 0.7 मीटर स्क्वार देखिए इसको काड़ दीजिए 0.1 हो गया 4.4 हो जाएगा इन्टू इसको आप कर दीजिए 1.7 मीटर स्क्वार होगा तो 4.4 17.4 जाए 68 कैरी 6 68 और 6 फिर से कर लीजिए 8 6 14 6 and 1 7 7.4 7.48 मीटर स्क्वार ठीक है जब यहां पर ब्यास 140 सिंटी मीटर होगा तो त्रिजिया 0.7 मीटर जाएगी तब जो होगा चादर का चेत्र पर इतना जाएगा और अगर यहां पर ब्यास की जगाए पर त्रिजिया दी जाए तो केवल आप 1.4 रखेंगे आप 1.4 यहां पर 1.4 यहां रखेंगे और आंसर फिर निकाल लीजिए इस तरह से आप उस कर सकते हैं थैंक्स तो आच